थके मांदे और बोझ से दबे हुए लोगों, तुम सब के सब मेरे पास आओ और मैं तुम्हें विश्राम दूंगा। क्रिस्त में मेरे प्रिय भाइयों और बहनों, गर्मी अपनी चरम सीमा पर है और ऐसे गर्मी के मौसम में जब हम बाहर निकलते हैं, रास्ते किनारे अगर हमें कोई घना वृक्ष मिल जाए तो उसकी छाया तले कितना हम सुकून महसूस करते हैं और उस छाया में रुक कर थोड़े समय आराम कर लेते हैं और थोड़ा पानी पी लेते हैं या कुछ खा लेते हैं तो हम फिर से दुरुस्त तंदुरुस्त होकर आगे अपनी यात्रा शुरू कर सकते हैं। मेरे प्रिय भाई बहनों, ये तो हुआ शारीरिक आराम के विषय में। आध्यात्मिक विश्राम के बारे में हम क्या सोचते हैं? आध्यात्मिक विश्राम भी हमारी एक ज़रूरत है। संसार की चीज़ों में दौड़ते भागते परेशान चिंतित रहते हुए हम कई सारे बार हमारे आध्यात्मिक जीवन को भूल जाते हैं और ऐसे में हमारे जीवन में बहुत सारी कमियां हम लोग देखने लगते हैं, एक दूसरे के साथ हमारी तुलना करने लगते हैं और जब हम अपने जीवन में कुछ नहीं कर पाते तो हम निराश हो जाते हैं। तो ऐसी ही एक आशा प्रभु हमें देना चाहते हैं। प्रभु आज के Susamachar के माध्यम से कहते हैं कि जो भी अपने आप को जीवन में तंग पाता है, निराश पाता है, आराम नहीं पाता है, वो मेरे पास आए। स्तोत्र ग्रंथ अध्याय चौरासी पद संख्या दस में वचन कहता है, एक दिन तेरे मंदिर में बिताना हे प्रभु हजारों दिन बाहर बिताने की अपेक्षा अच्छा है। मेरे प्रिय भाई बहनों, जब भी हम प्रभु के चरणों में जाते हैं, शरण में जाते हैं, प्रभु भी हमें फिर से वो शक्ति और सामर्थ्य प्रदान करते हैं ताकि हम बड़ी स्थिरता से अपना क्रिस्तीय जीवन जी सकें। एमाउस की यात्रा पर जब शिष्य प्रभु के साथ चल रहे थे, लेकिन वे प्रभु को पहचान नहीं पा रहे थे। ऐसे में जब प्रभु वे आराम करते हैं, रोटी तोड़ते हैं, उस समय उनकी आंखें खुल जाती हैं। हाँ मेरे प्रिय भाई बहनों, प्रभु भी हमें इसी तरीके की शक्ति और सामर्थ्य से हर दिन भरना चाहता है। क्या हम प्रभु की शरण में जाकर विश्राम करते हैं या अपनी शक्तियों पर, अपनी ताकतों पर, अपने गुणों पर हम निर्भर रहते हैं, ना कि प्रभु पर? लेकिन जितना ज़्यादा हम प्रभु पर निर्भर रहने की कोशिश करेंगे, संसार की चिंताएं हमसे दूर जाती रहेगी। मत्ती का Susamachar अध्याय छः पद संख्या चौंतीस में वचन कहता है, प्रभु कहते हैं, कल की चिंता मत करो, कल अपनी चिंता स्वयं कर लेगा।
आज की चिंता आज के लिए काफ़ी है और यही प्रेरणा हमें प्रभु के चरणों पर जाने से मिलेगी। तो मेरे प्रिय भाई बहनों, इस पास्का के समय में जब प्रभु ने अपने शांति हम सबों को दी है, क्या सचमुच में इन दिनों में विशेषकर हम प्रभु की शांति को अनुभव करते हैं? अगर नहीं करते तो इसका मतलब ये है कि हम फिर से हमारे पुराने जीवन की ओर बढ़ रहे हैं, ताकि हम उसी निराशामय जीवन में जीते रहें। लेकिन प्रभु के आगमन से वो सारी निराशाएं नष्ट हो चुकी है। तो आइए हम प्रभु से प्रार्थना करें और आज विशेषकर सियाना की सेंट कैथरीन की मध्यस्थता से, जो एक डोमिनिकन संत थी, जो एक कलीसिया की डॉक्टर कहलाती है, जिन्होंने अपने जीवन में कई सारे लेख लिखे और हमेशा प्रभु के चरणों में लीन रहती थी। उनकी प्रेरणा से हम सीखें और उनकी प्रार्थनाओं से हम प्रभु की आशीष पाएं कि हम भी हमारे जीवन में हर समय प्रभु में लीन रहने का प्रयत्न करें, जिससे हमारा जीवन प्रभु के मार्गों के अनुसार हो। आइए इस मतलब के लिए हम प्रभु से प्रार्थना करें। आमीन।